अभी तक किसानों को पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत 10 किस्तें दो दो हज़ार रुपये किसानों के बैंक अकाउंट में डाला गया है। अभी ग्यारहवीं किस्त किसानों के खातों में अप्रैल से लेकर जून माह तक डाली जाएगी। भारत के बहुत सारे किसानों के खाते में ग्यारहवीं किस्त डालने के लिए स्टेट गवर्नमेंट की ओर से परमिशन मिल गई है। तो अभी जल्द ही सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से ग्यारहवीं किस्त किसानों के खाते में डाली जाएगी। मित्रों, आप लोगों ने पीएम किसान पोर्टल पर देखा ही होगा, बहुत सारे किसानों को ई केवाईसी करने के लिए अनिवार्य था। जिस किसान को ई केवाईसी करना था, अगर वो किसान केवाईसी नहीं करता है, आने वाले किस्त नहीं मिल पाएगी। लेकिन जिस किसान की ई केवाईसी पेंडिंग रह गई होगी, उन्हें भी ग्यारहवीं किस्त मिल पाएगी। पर हाँ, ग्यारहवीं किस्त के बाद आने वाले किस्त उन्हें नहीं मिल पाएगी। अगर मित्रों आप एक किसान हैं, अगर आपकी केवाईसी पेंडिंग रह गई होगी तो आने वाले किस्त के लिए आप लोग को ई केवाईसी करना अनिवार्य है। कैसे ई केवाईसी किया जाता है, इसके ऊपर हमने पहले से डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है। उस वीडियो की लिंक मित्रों आप लोग को इस वीडियो के आई बटन एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस लिंक को क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आप सभी मित्रों का Sarkari solution चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। चलिए फ्रेंड, वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, भारत सरकार द्वारा पीएम किसान पोर्टल पर रजिस्टर सभी किसानों को ग्यारहवीं किस्त आने वाले कुछ दिनों में डाली जाएगी। मित्रों, आप लोग आने वाले किस्त किस तरह आप लोग देख सकते हैं, इसके लिए मित्रों सबसे पहले आप लोग को गूगल सर्च करना होगा और लिखना होगा पीएम किसान। उसके बाद आप लोग को फर्स्ट लिंक को क्लिक करना है। उसके बाद पीएम किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाती है। मित्रों, आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे जिन किसानों की ई केवाईसी पेंडिंग है उन्हें ई केवाईसी करना मैंडेटरी है। अगर वो लोग केवाईसी नहीं करते हैं उन्हें आने वाले समय पे किस्त नहीं मिल पाएगी। और केवाईसी करने के लिए समय बढ़ाया गया है। आप लोग 31 मई 2022 तक ई केवाईसी कर सकते हैं। मित्रों, अभी इस पोर्टल के जरिए आप लोग ई केवाईसी नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर टेम्पररी ब्लॉक किया गया है। पहले किसान इस पोर्टल के माध्यम से खुद से ई केवाईसी कर सकता था, लेकिन अभी इस पोर्टल के माध्यम से आधार ओटीपी बेस्ड ई केवाईसी नहीं कर सकता है। किसानों को ई केवाईसी करने के लिए अपने नज़दीक के सीएससी सेंटर पर विजिट करना होगा। वहीं पर जाकर किसान अपना थंब देकर ई केवाईसी कर सकता है। मित्रों, भारत सरकार द्वारा जल्द ही पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत ग्यारहवीं किस्त डाली जाएगी। तो मित्रों, आप लोग किस तरह से चेक कर सकते हैं कि आप लोग को ग्यारहवीं किस्त मिल चुकी है। तो मित्रों, आप लोग होम पेज पे आएंगे, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे पेमेंट स्टेटस। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। उसके बाद सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर स्टेट सिलेक्ट करना है। मित्रों, आप लोग जिस भी स्टेट से होंगे यहाँ पर आप लोग स्टेट पसंद करेंगे। उसके बाद आप लोग को डिस्ट्रिक्ट पसंद करना है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट लिस्ट आ जाएगी। उसके बाद आप लोग को तहसील पसंद करना है। तहसील पसंद करने के बाद आप लोग को विलेज पसंद करना है। विलेज पसंद करने के बाद आप लोग को यहाँ पर शो वाले आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके विलेज की डैशबोर्ड यहाँ पर ओपन हो जाएगी। उसके बाद मित्रों, आप लोग को यहाँ पर पेमेंट स्टेटस पे क्लिक करना है।
उसके बाद मित्रों आप लोग के सामने यहाँ पर किसानों की लिस्ट आ जाती है। यहाँ पर मित्रों आप लोग देख पाएंगे किसानों को कितना इंस्टॉलमेंट मिलने वाला है और कितना इंस्टॉलमेंट उनको मिल चुका है। उसके बाद किसान की डिटेल देखने के लिए मित्रों आप लोग को यहाँ पर क्लिक फॉर मोर डिटेल पे क्लिक करना है। उसके बाद किसान की डिटेल यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगी। उसके बाद मित्रों आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे किसानों को कितनी किस्तें मिल चुकी है और किसान को कितनी किस्त आने वाली है। मित्रों इस पेज पर आने के बाद यहाँ पर आप लोग पता कर सकते हैं, अगर आपको ग्यारहवीं किस्त मिल चुकी होगी तो यहाँ पर आप लोग को ग्यारहवीं इंस्टॉलमेंट ऐसा लिखा मिलेगा। अगर नहीं मिली होगी तो यहाँ पर आप लोग को शो नहीं किया जाएगा। तो मित्रों इस तरह से आप लोग पता कर सकते हैं कि आपको ग्यारहवीं किस्त मिली है या नहीं। उम्मीद करता हूं फ्रेंड हमारे ओर से बताई गई इन्फॉर्मेशन आप लोग को बहुत पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने मित्रों के साथ। मन में अगर किसी भी तरह का सवाल, कंफ्यूजन होगा या तो आप लोग हमें सजेशन देना चाहते होंगे, आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। अगर मित्रों आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर दबा दीजिए ताकि हमारे ओर से अपलोड किए जाने वाले वीडियो के लिंक मित्रों आप लोग के पास पहले पहुंच पाए। तब तक के लिए फ्रेंड जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.